चलो नेक्स्ट चैप्टर पे आ जाते हैं जो कि है Composition scheme. अभी तक हम लोग ने GST के इंट्रोडक्शन वाला चैप्टर का रिवीजन कर लिया है, उसके साथ सप्लाई कर लिया है, introduction, supply, composition, composite and mix supply और रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म तक हम चल चुके हैं। अभी हम नेक्स्ट आते हैं that is composition scheme, जो कि सेक्शन नंबर 10 में है। Section 1 short title commencement extent, section 2 definition, section 3 से लेकर 6 तक एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट है, 7 supply, 8 composite and mix supply, 9 जो कि चार्जिंग सेक्शन है जिसमें 9(3 और 9(4 का रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म देखा था। अब हम देखने वाले हैं कौन सा, अब हम देखने वाले हैं Composition scheme जो कि सेक्शन नंबर 10 में है। फिर सेक्शन 11 में एग्जम्पशन आएगा, 12 से 14 time of supply, 15 value of supply, 16 से 21 आईटीसी, जो कि आगे देखेंगे, ठीक है। चैनल पे फर्स्ट टाइम दिख रहे हो या देख रहे हो और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली रिक्वेस्ट है, 10,000 सब्सक्राइबर का फिलहाल टारगेट है, आप अचीव करा सकते हैं तो प्लीज़ हेल्प कर सकते हो। वीडियो लाइक कर देना ताकि और लोगों तक पहुंच सके। और आगे बढ़ेंगे, Composition scheme section 10, ये बेसिकली क्या है, देखो नॉर्मल एक तो रिजीम होता है GST में रजिस्टर करके नॉर्मल रिटर्न वगैरह भरो। Composition scheme छोटे लोगों के लिए है कि भाई तुम क्या करो, रिटर्न वगैरह बार बार मत भरो। रिटर्न वाले चैप्टर में बताऊंगा कि सिर्फ एक साल भरो और टैक्स हर क्वार्टर जमा करा दो, मतलब कंप्लाइंसेस आपके कम हो जाएंगे। अगर आप छोटे मोटे एसएससी हो तो आप यहाँ पे आ सकते हो। The composition levy is an alternate method, ये एक अलग ऑल्टरनेट मेथड है जहाँ पे levy of tax design for small tax payer, छोटे लोगों के लिए, who is up to prescribed limit. Objective क्या है कि सिंप्लिसिटी लाना और कंप्लायंस कॉस्ट को कम करना। देखो दो तरीके की Composition scheme होती है, ये सेक्शन याद रखना है। एक है सेक्शन 10(1 और 10(2 की Composition scheme जो कि गुड्स के लिए यूज होगी, मतलब अगर गुड्स का सप्लाई आप कर रहे हो तो आप ये Composition scheme के अंडर आओगे, और 10(2A अगर आप सर्विस का सप्लाई करते हो तो आप यहाँ पे 10(2A में आओगे। 10(1 एंड 10(2 में गुड्स वाले आएंगे, 10(2A में सर्विस वाले आएंगे। Is it clear? हाँ जी। इनकम टैक्स का भी पूरा रिवीजन मैराथन ऑलरेडी यूट्यूब पे डाल दिया है, तो आप वो चेकआउट करके क्या कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो। बताना मेरा काम है ताकि अगर नहीं पता हो आपको तो आपको हेल्प हो सके, ठीक है। Composition scheme for goods and for services, ये सेक्शंस याद रखने हैं 10(1)(2 एंड 10(2A, क्योंकि जो क्वेश्चंस आएंगे उसमें ऐसा सिर्फ बोल सकते हैं कि वो 10(2A का Composition scheme लेना चाहता है, तो आपको पता होना चाहिए किसका लेना चाहता है, सर्विसेज का लेना चाहता है। Is it clear? तो अभी मैं आपको एक सिनेरियो देता हूँ। आप सीए हो, आप ऑफिस में बैठे हो, आपके पास कोई क्लाइंट आया, वो बोलता है कि सर मेरा टर्नओवर तो क्रॉस हो चुका है पर मैं ये मगजमारी नहीं चाहता, हर महीने रिटर्न नहीं भरना चाहता, मेरे बार बार एक कंप्लाइंसेस से दूर रहना चाहता हूँ, तो क्या मैं कर सकता हूँ? तो हाँ, आप बोल सकते हो कर सकते हो। कैसे कर सकते हो? आप Composition scheme ले सकते हो। तो वो बोलेगा कि क्या मैं एलिजिबल हूँ, तो आपको बताना है हाँ एलिजिबल हो, प्रोवाइडेड आप मैन्युफैक्चरर हो तो आप एलिजिबल हो।
मैन्युफैक्चरर ऑफ नोटिफाइड गुड्स नहीं होना चाहिए। नोटिफाइड गुड्स क्या है? Ice cream and other edible ice, pan masala, tobacco and aerated water. Aerated water मतलब पेप्सी वगैरह जो होता है ना, ये लोग क्या नहीं है, इनको नहीं मिलेगा Composition scheme. अगर ये मैन्युफैक्चरर ऑफ दिस थिंग है, अगर सिर्फ ट्रेडर है ये चीज़ों के तो इनको मिल जाएगा। दूसरा, अगर आप ट्रेडर हो तो भी आपको Composition scheme मिल जाएगा। और तीसरा, अगर आप रेस्टोरेंट सर्विस दे रहे हो तो भी आपको गुड्स का Composition scheme मिल जाएगा। वो अब बोल रहा है कि सर मैं गुड्स का तो नहीं हूँ, मैं सर्विस सप्लाई करता हूँ, तो क्या मुझे मिलेगा? तो आप क्या बोलोगे, टेन वन और टेन टू में नहीं मिलेगा, पर टेन टू ए में मिल सकता है। किसके लिए? फॉर स्मॉल सर्विस प्रोवाइडर के लिए मिल सकता है, other than restaurant service, because restaurant कहाँ पे आ गया, यहाँ पे आ गया। Is it clear? हाँ जी सर। फिर बात करेगा कि क्या सर मेरा कितना टर्नओवर, वो पूछेगा कि होना चाहिए तो मुझे ये Composition scheme मिल सकता है। तो आप क्या बताओगे? बेसिकली गुड्स, अगर आप गुड्स बेचते हो तो आपका टर्नओवर कैसे डिसाइड होगा? आप स्पेशल कैटेगरी के निवासी हो या नॉर्मल स्टेट के हो? अगर नॉर्मल स्टेट के हो तो आपका पिछले ईयर एग्रीगेट टर्नओवर डेढ़ करोड़ तक होना चाहिए, और अगर स्पेशल कैटेगरी के हो तो आपका पिछले साल एग्रीगेट टर्नओवर 75 लाख होना चाहिए। करेक्ट है। और अगर आप सर्विस वाले स्कीम लेना चाहते हो तो आपका पिछले साल एग्रीगेट टर्नओवर 50 लाख तक होना चाहिए तो आपको मिलेगा। तो सर सबसे पहले ये बताओ कि स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट क्या है? तो स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट है एम एस नट्टू। एम यानी मणिपुर, एम यानी मेघालय, एम यानी मिजोरम, एस यानी सिक्किम, एन यानी नागालैंड, ए यानी अरुणाचल प्रदेश, टी यानी त्रिपुरा, यू यानी उत्तराखंड। मतलब अगर आप एम एस नट्टू वाले हो तो आपका 75 लाख देखा जाएगा, और बाकी कोई स्टेट हो तो 1.5 करोड़ देखा जाएगा। बट अगर आप सर्विस वाला स्कीम लेना चाहते हो तो आपके लिए 50 लाख देखा जाएगा। Is it clear? हाँ जी। नेक्स्ट आते हैं कि आप अगर ये चीज़ें कर एबिलिटी मैं जो बता रहा था उस पर जाने से पहले टैक्स रेट देख लेंगे कि वो भाई आदमी पूछेगा तो सही ना आपको कि भाई टैक्स कितना भरना पड़ेगा। तो देखो, अगर आप मैन्युफैक्चरर हो तो आपको टैक्स भरना पड़ेगा 0.5% C G S T, 0.5 S G S T of turnover in state. आपका जितना भी टर्नओवर हो रहा है उसके ऊपर पर स्टेट वाइज, करेक्ट है, इसमें एग्जेम्प्ट प्लस टैक्सेबल दोनों आ जाएगा। अगर आप ट्रेडर हो तो सिर्फ टैक्सेबल टर्नओवर का 0.5% C G S T, 0.5% S G S T यहाँ पे एग्जेम्प्ट नहीं आएगा। और अगर रेस्टोरेंट वाले हो तो 2.5% C G S T, 2.5% C G S T of turnover in state, turnover in state, सब जगह पे टर्नओवर इन स्टेट ही है, बस ट्रेडर के लिए टैक्सेबल टर्नओवर इन स्टेट है। इसका लॉजिक वगैरह क्लास में बताया था। और अगर आप सर्विस वाली लेते हो तो 3% C G S T, 3% S G S T of turnover in state. ये सब का मतलब क्या होता है अपनी बुक में लिखा है, बहुत अच्छे से समझाया था। एग्रीगेट टर्नओवर का मतलब ये आप हो, आपकी तरह से जो भी सप्लाई जा रहा है, टैक्सेबल हो, एग्जेम्प्ट हो, एक्सपोर्ट हो, इंटरस्टेट हो, कुछ भी हो, आपकी तरफ से जो भी सप्लाई जा रहा है ये एग्रीगेट टर्नओवर में काउंट होगा। एग्रीगेट टर्नओवर किसके लिए यूज होता है? वो इसके लिए यूज होता है देखने के लिए कि वेदर आपको कंपोजिट, Composition scheme मिलेगा या नहीं मिलेगा। ये चेक करने के लिए क्या यूज होता है, एग्रीगेट टर्नओवर यूज होता है। एग्रीगेट टर्नओवर में कभी भी C G S T, S G S T नहीं लेना है। आपकी तरफ कोई रिवर्स चार्ज में आया है सर्विस और उसके लिए आपने टैक्स भरा है, वो भी आपको नहीं लेना है। और एग्जेम्प्ट सप्लाई में वो जो लोन एडवांस वाला पार्ट बताया था वो भी नहीं लेना है। Is it clear? हाँ जी सर। आ, फिर ये सब बहुत इन डिटेल में बताया, यहाँ पे मैं फटाफट कवर कर रहा हूँ। टर्नओवर इन स्टेट और टैक्सेबल टर्नओवर इन स्टेट क्यों यूज होता है? ये यूज होता है टैक्स लगाने के लिए, जो अभी मैंने बताया पॉइंट फाइव परसेंट या टू पॉइंट फाइव परसेंट या थ्री परसेंट। टैक्सेबल वाले में सिर्फ टैक्सेबल पार्ट आएगा और नॉर्मल टर्नओवर इन स्टेट में सब कुछ जितना भी स्टेट वो स्टेट से होता है वो आ जाएगा। और एग्रीगेट टर्नओवर जो है वो पैन इंडिया बेसिस पे होता है, मतलब पूरे इंडिया का काउंट होगा एक हिसाब से, करेक्ट। यहाँ पे कुछ फटाफट फटाफट तरीके से मैंने बताने की कोशिश की है। क्लास में इन डिटेल वो पूरा चार्ट बना के बताया था, प्लस वो आपका रजिस्ट्रेशन हुआ वहाँ से लेके क्या इंक्लूड होगा वो सब भी डिस्कस किया था। यहाँ पे फटाफट कर लिया, ठीक है। इन एलिजिबिलिटी की बात की जाए, इन एलिजिबिलिटी की अगर मैं बात करूँ तो ये हरकत अगर आपने कर ली, अगर आप कंपोजिशन डीलर हो और आपने ये हरकतें कर ली, ये छह चीज़ें गुड्स के केस में और पांच चीज़ें सर्विसेज के केस में, तो आपको Composition scheme नहीं मिलेगा। सबसे पहला आपने नॉन टैक्सेबल सप्लाई कर दिया, जैसे कि अल्कोहल, पेट्रोलियम प्रोडक्ट का कर दिया। शेड्यूल थ्री तो वैसे सप्लाई ही नहीं है, पर ये लिखा है मॉड्यूल में तो ले लिया है। अगर आप इंटर स्टेट सप्लाई करते हो तो भी आप यहाँ पे नहीं Composition scheme नहीं ले सकते। मतलब अगर आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट, एक यूनियन टेरिटरी से दूसरे यूनियन टेरिटरी या एक स्टेट से दूसरे यूनियन टेरिटरी वगैरह में कर देते हो तो भी आपका क्या नहीं काउंट होगा, आपको कंपोजिशन में नहीं मिलेगा, करेक्ट है। पर क्या हम इंटर स्टेट परचेज कर सकते हैं? हाँ जी बिल्कुल कर सकते हैं। और एग्रीगेट टर्नओवर में जो इंटर स्टेट देखना होता है वो पिछले साल का देखना होता है, करेक्ट है। आ, फिर बात करें person making supply of goods services through e-commerce operator responsible for collecting TCS। अगर आप ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू कुछ बेचते हो तो भी आपको क्या नहीं मिलेगा, तो भी आपको Composition scheme नहीं मिलेगा। अगर आप मैन्युफैक्चरर हो नोटिफाइड गुड्स के, मतलब चार प्रोडक्ट के, पान मसाला, एरेटेड वाटर वगैरह के क्या हो, मैन्युफैक्चरर हो, ट्रेडर चलेगा तो भी आपको नहीं मिलेगा। अगर आप एनआरटीपी हो या सीटीपी हो, नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन या कैजुअल टैक्सेबल पर्सन हो, तो भी आपको Composition scheme नहीं मिलेगा। अगर आप सर्विस, ये सिक्स वाला पॉइंट स्पेशल है, इसको साइड में रखते हैं। और ये फर्स्ट टू फाइव पॉइंट यहाँ पे भी सेम थे, यहाँ पे भी सेम थे। सिक्स पॉइंट क्या बोलता है, आप गुड्स के लिए कंपोजिशन में आए हो, पर अगर आप सर्विस भी प्रोवाइड करते हो तो भी आपको कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगा। पर एक तो रेस्टोरेंट की सर्विस आप प्रोवाइड कर सकते हो क्योंकि वो इंक्लूडेड है। दूसरा, अगर कोई रजिस्टर्ड पर्सन है जिसका सर्विस का वैल्यू कितना है, up to ten percent of turnover in state है और rupees five lakh whichever is higher है। ये पूरा क्लास में मार्जिनल सर्विस वाला कंसेप्ट अच्छे से पढ़ाया था, उम्मीद है आपको याद रहेगी। दोनों में से ज़्यादा जो अमाउंट है वहां तक आपको क्या कर सकते हो, सर्विस भी सप्लाई कर सकते हो। Is it okay? ये आपको अच्छे से, बहुत अच्छे से समझ के रखना है। दो बार चार बार रीड करो जितना हो सकता है, इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, टर्नओवर इन स्टेट है एग्रीगेट टर्नओवर। फिर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आते हैं। जो कंपोजिशन डीलर रहेगा वो क्वार्टरली टैक्स भरेगा, करेक्ट है, क्वार्टरली टैक्स भरेगा, ना कि ईच इनवॉइसेस के ऊपर, पर उसको कोई भी आईटीसी नहीं मिलेगा, ये सीधा का सीधा टैक्स जमा करेगा। एनुअल रिटर्न, रिटर्न देखो टैक्स क्वार्टरली भरना पड़ेगा, पर रिटर्न कैसे भरना पड़ेगा, साल में एक बार ही भरना पड़ेगा, और रजिस्ट्रेशन जो है वो क्या है, कंपलसरी है। एक बार आपका ऑप्शन टेन मतलब कंपोजिशन स्कीम लैप्स हो जाएगा जिस दिन आपका एग्रीगेट टर्नओवर जो लिमिट ऊपर दी है वो क्रॉस कर लेगा। ये जो आपका स्कीम है ये आपको हर एक ब्रांच के लिए अप्लाई करना है। जो भी आपके पैन नंबर पे जितनी भी ब्रांच जीएसटी में रजिस्टर्ड है, सब या तो कंपोजिशन रहेगी या सब नॉर्मल रहेगी। ऐसा नहीं बोल सकता कि ये स्टेट की मुझे कंपोजिशन दे दो, ये स्टेट की नॉर्मल दे दो, ऐसा नहीं चलेगा। There is a no restriction on procurement of interstate. मैंने क्या बोला था, अगर आप इंटरस्टेट सप्लाई करते हो तो कंपोजिशन नहीं मिलेगा, पर आप क्या इंटरस्टेट परचेज कर सकते हो? हाँ जी बिल्कुल कर सकते हैं। कंपोजिशन टैक्सेबल पर्सन जो है वो पे करेगा tax under RCM on inward supply, वो ठीक है भाई, उसके लिए भी नॉर्मल है। फिर मिक्स सप्लायर, अगर आप समझो क्या करते हो, केबल कनेक्शन का सर्विस देते हो, आपका सेल्स जो है वो आठ लाख रुपया ही है सर्विस से, और एक लाख रुपए का आपने क्या बेच दिया, राउटर बेच दिया है, मतलब गुड्स बेच दिया। अभी आप हो तो सर्विस वाले, पर आप गुड्स भी बेच रहे हो, क्या चलेगा? हाँ, मार्जिनल सप्लाई ऑफ गुड्स चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप आईटीसी, अगर आप कंपोजिशन स्कीम लेते हो तो आपको आईटीसी नहीं मिलेगा, आप किसी से टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकते, आपको जेब से ही भरना पड़ेगा। Is it clear? और ninth point, in in spite of invoice, invoice की जगह आपको क्या इश्यू करना पड़ेगा, बिल ऑफ सप्लाई इश्यू करना पड़ेगा। मतलब आप इनवॉइस नहीं इश्यू करोगे, आप बिल ऑफ सप्लाई इश्यू करोगे। मार्जिनल सप्लाई ऑफ सर्विस का ऊपर मैंने कुछ हिंट दिया था, ये आप अच्छे से रीड कर लेना। अगर गुड्स की कंपोजिशन स्कीम में हो तो इतनी सर्विस आप दे सकते हो, इसके एग्जाम्पल नीचे लिखे हुए हैं। फिर इंटरेस्ट का इनकम जो है वो एक्सक्लूड किया जाता है डिटरमाइन वैल्यू ऑफ टर्नओवर। इसका रीजन क्या है, इंटरेस्ट बेसिकली नॉर्मल इनकम है जो कि हर एक बिजनेस अपना डिपॉजिट वगैरह के टाइम करता ही है to save money and invest money, तो वो यहाँ पे काउंट नहीं होगा। इसके ऊपर अच्छे से डिस्कशन किया था। और यहाँ पे अभी इंटीमेशन की बात करें तो इंटीमेशन तो इंटीमेशन का मतलब क्या है बेसिकली समझो, अगर आप रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर रहे हो, फ्रेश रजिस्ट्रेशन ले रहे हो, तो जब आप रजिस्ट्रेशन कराओगे तब आप क्या बोल दो, अभी मुझे Composition scheme लेना है। Can opt at any time during the year while applying for registration, जब आप चाहो तब रजिस्ट्रेशन ले सकते हो, तभी Composition scheme में आ जाना। पर ऑलरेडी आप रजिस्टर्ड पर्सन हो और अब आप बोलते हो कि मुझे क्या जाना है, कंपोजिशन में जाना है, तो आपको beginning of the financial year मतलब फर्स्ट अप्रैल को ही बोलना पड़ेगा मुझे Composition scheme में आना है। और composition levy shall be effective from beginning of financial year, ये आपका क्या हो जाएगा, एप्लीकेबल हो जाएगा। Composition लेवी की वैलिडिटी के बारे में कुछ चीज़ें लिखी है सेक्शन टेन थ्री में, मतलब अगर आपका समझो एग्रीगेट टर्नओवर क्रॉस हो जाता है, लिमिट से ऊपर चला जाता है, तो क्या होगा, तो टैक्स पेयर जो है उसका लैप्स हो जाएगा Composition scheme जिस दिन आपका एग्रीगेट टर्नओवर एक्सीड हो जाता है। He shall pay tax under section nine one. Nine one क्या है, चार्जिंग सेक्शन ऑफ cgst का नाइन वन में लिखा हुआ है कि आपको नॉर्मल तरीके से टैक्स भरना पड़ेगा और अब आप बिल ऑफ सप्लाई नहीं, टैक्स इनवॉइस इश्यू करोगे। फिर आप इंटीमेशन दे सक, आपको इंटीमेशन देना पड़ेगा जिस दिन आपका टर्नओवर क्रॉस हुआ है उसके सात दिन के अंदर कि मुझे हमारा क्रॉस हो चुका है, हमें क्या करना है, विड्रॉ करना है Composition scheme में। और इफेक्टिव डेट ऑफ विड्रॉल क्या रहेगा, जिस दिन इंटीमेशन दिया है, indicated on intimation, but such date shall not be commencement of prior to the commencement of financial year. भाई ऑब्वियस सी बात है, पहले नहीं होना चाहिए। फिर अगर आप पहले केस में तो क्या था, आपका टर्नओवर क्रॉस हो चुका है या आपने कुछ ऐसा काम कर दिया है जो आपको नहीं करना चाहिए। दूसरे में आप वॉलेंटरी चाहते हो कि मुझे Composition scheme में निकलना है, तो आप उसके लिए एप्लीकेशन फाइल कर सकते हो जो भी प्रिस्क्राइब फॉर्म है उसमें। और इफेक्टिव डेट ऑफ विड्रॉवल क्या मान लिया जाएगा, वो मान लिया जाएगा जो एप्लीकेशन पे है, पर वो प्रायर टू फाइनेंशियल ईयर नहीं होना चाहिए। ये दो तो आपके केस में हो गया। तीसरा क्या बोलता है, अगर टैक्स अथॉरिटी चाहे तो, मतलब GST डिपार्टमेंट चाहे तो वो क्या बोल सकता है, तुम्हें Composition scheme में रहने का कोई हक नहीं है। व्हेन प्रॉपर ऑफिसर के पास रीजन है that person is not eligible to pay tax under composition scheme, या फिर उसने कॉन्ट्रावेन किया है, मतलब कोई कानून तोड़ा है, तो वो क्या कर सकता है, शो कॉज नोटिस भेज सकता है। एससीएन क्या होता है, एससीएन यानी शो कॉज नोटिस, कारण बताओ नोटिस। वो बोलेगा कि हमें लग रहा है कि आपने ये कानून तोड़ा है या आपको Composition scheme इसकी वजह से नहीं मिलना चाहिए, करेक्ट है, आप बताओ, कारण बताओ आपकी, हम क्यों ना आपका रजिस्ट्रेशन या आपका कंपोजिशन लेवी का ऑप्शन डिनाई करे, करेक्ट है। Upon receipt of reply of show cause notice, वो क्या करेगा, वो पास कर सकता है ऑर्डर ऑन एक्सेप्टिंग और denying to pay tax under composition scheme. Effective date क्या रहेगा जो वो डिटरमाइन करता है, या तो उस दिन से या रेट्रोस्पेक्टिव भी वो क्या कर सकता है, डिटरमाइन कर सकता है।
Such date shall not be the prior to the financial year. तो यहाँ पे आपको देखो कुछ ऐसा महान नहीं है, मैंने 15-20 मिनट में रिवीजन कराया है, पर आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें कौन-कौन सी ध्यान रखनी है, नोट्स 5 पेज के रहेंगे जिसमें Composition scheme बहुत अच्छे से हो गया, क्वेश्चंस हम लोग ने मॉड्यूल से किए थे अच्छे तरीके से, आरटीपी एमटीपी मैं करा लूँगा, पर यहाँ पे आपको याद रखने वाली चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि सबसे पहले तो, अ, किसको मिलेगा वो एक पैच है, दूसरा कितने टर्नओवर तक रहेगा तो मिलेगा, तीसरा टैक्स रेट क्या रहेगा, चौथा किसको मतलब क्या इनएलिजिबिलिटी है, क्या ऐसा काम कर दोगे तो आपको ये नहीं मिलेगा। आ, फिर यहाँ पे aggregate turnover, turnover in state, taxable turnover in state, ये सब का मतलब बहुत अच्छे से समझ के रखना है, ये बहुत अच्छे से समझना है, बहुत अच्छे से समझना है। चाहिए तो एक अलग वीडियो इसके ऊपर बना के दे दूंगा, यूट्यूब पे डाल दूंगा, क्योंकि बहुत लोगों को इसमें ही क्लैरिटी नहीं रहेगी तो आगे रजिस्ट्रेशन चैप्टर या जितने भी चैप्टर आएंगे उसमें कन्फ्यूजन 100% होगा। ये बेस है, बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है कि ये एग्रीगेट टर्नओवर का ही मतलब नहीं पता होता क्यों यूज होता है। अभी यहाँ पे बहुत सारी जगह पे एग्रीगेट टर्नओवर लिखा है, बहुत सारी जगह पे टैक्सेबल टर्नओवर लिखा है, कहीं कहीं पे टर्नओवर इन स्टेट लिखा है। इसका यूज क्यों होता है? एग्रीगेट टर्नओवर कभी भी टैक्स निकालने के काम नहीं आता, ये लिमिट निकालने के काम आता है। टैक्स निकालने के लिए ये काम आते हैं, करेक्ट है। ये सब क्लैरिटी होनी चाहिए, तो वो बहुत अच्छे से आपको पढ़ना है। आ, फिर आपको ये तो ऊपर कवर हो चुका है और इंटरेस्ट वगैरह नहीं आएगा, वो रीड करोगे तो भी समझ जाएगा, क्लास में इन डिटेल पढ़ाया था, ठीक है। आ, चलो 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 यहाँ पे अपना Composition scheme मोटा मोटी रिवीजन हो चुका है। अब नेक्स्ट जो रिवीजन मिलेगा वो एग्जेम्पशन का मिलेगा, जो कि सेक्शन नंबर 11 है। उसके बाद सेक्शन 12, 13, 14 जो है वो टाइम ऑफ सप्लाई का रिवीजन मिलेगा। 14 जो है वो C S, C A inter को एप्लीकेबल नहीं है। 15 वैल्यू ऑफ सप्लाई है। 16 से लेके 21 तक आपका आईटीसी है। फिर 22 से रजिस्ट्रेशन वगैरह चालू हो जाता है, आपको सब टाइम पे मिल जाएगा, ठीक है। आ, आपको क्या करना है, चैनल को भाई सब्सक्राइब कर लेना है। चलो bye bye, God bless you.